हाँ जी बच्चों, क्या हाल चाल है? A very good morning to all of you. और अब तक जब तक आप ये वीडियो देखेंगे तो वर्ल्ड कप का नतीजा आ चुका होगा। सो लेट्स होप कि इंडिया ही वर्ल्ड कप जीते। बाय द वे, अगर आप ये वीडियो देखते हैं और कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना जो भी टीम जीतती है। मुझे तो पता लग ही जाएगा संडे को, लेकिन क्योंकि ये वीडियो इस टाइम से पहले बनाया जा रहा है तो just to check your attentiveness and जोश for this world cup season. क्योंकि वर्ल्ड कप की बात हो रही है, क्रिकेट की बात मैंने आपके साथ करी, तो आज एक इंटरेस्टिंग फैक्ट आपके साथ मैं शेयर करूंगा जो कि क्रिकेट से रिलेटेड है लेकिन एसे राइटिंग में भी काम आ सकता है। वो है रिफ्लेक्सेस का। यार क्या हुआ अभी ना दो तीन दिन पहले की बात है, मेरी आदत है शाम को मैं जब ऑफिस से फ्री होता हूँ तो मैं साइकिलिंग पे या वॉक पे निकल जाता हूँ। और मेरी आदत है मैं गाने वाने कम सुनता हूँ लेकिन मैं पॉडकास्ट सुनता हूँ। और मैं पॉडकास्ट सुन रहा था कपिल पाजी का, बहुत एक फेमस पॉडकास्ट शो है, यूट्यूब चैनल है, beer biceps, T R S, the Ranveer show. और रणवीर अलाहाबादिया काफ़ी अच्छे एंकर हैं, काफ़ी अच्छे पॉडकास्टर हैं, काफ़ी अच्छे सवाल पूछते हैं। तो एक घंटे का अगर आपको टाइम लगे तो ये यूट्यूब पे ज़रूर सर्च करना, Kapil Devi, Kapil Dev T R S podcast. एक घंटे का ये वीडियो है और मैं सुनता चला गया और वहाँ पर उन्होंने एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात बोली और मुझे लगा कि ये बात आपके साथ मैं शेयर करूँ। मेरी कोशिश रहती है कि मैं कभी कुछ टीवी पे देख रहा हूँ, कोई मूवी देख रहा हूँ, कोई सीरीज़ देख रहा हूँ या कोई पॉडकास्ट सुन रहा हूँ, कोशिश रहती है कि बच्चों के साथ मैं उसमें से कुछ शेयर कर सकूँ, कोई एनेक्डोट या कोई ऐसी बात जिसके चलते शायद वो चार बातें बच्चों को भी काम आ सके। कई बार कुछ बातें अकेडमिकली काम आती है, कुछ बातें लाइफ का तजुर्बा ही देती हैं, नॉन अकेडमिक, नॉन अकेडमिकली काम आती हैं। बल्कि मैं नॉन अकेडमिक <laughs> बातें ज़्यादा करता हूँ रादर देन अकेडमिक थिंग्स। तो उन्होंने रिफ्लेक्सेस की बात करी और इन्होंने ये कहा कि देखो यार, मैं तेईस साल का था जब मैं कैप्टन बना, और तेईस साल का कपिल देव और पैंतीस छत्तीस साल के कपिल देव में फर्क है। तेईस साल के विराट कोहली और पैंतीस छत्तीस साल के विराट कोहली में भी फर्क है। फर्क किस चीज का होता है? फर्क होता है हमारे रिफ्लेक्सेस का। देखो अब क्या होता है ना कि अब आप क्रिकेट खेल रहे हो, है ना, बैटिंग कर रहे हो या आप बॉलिंग भी कर रहे हो, फील्डिंग कर रहे हो, आपको ना बड़ा स्विफ्ट होना पड़ता है, बड़ा अलर्ट होकर खेलना पड़ता है। यानी कि अगर आप बैटिंग कर रहे हो, बॉल स्विंग आने वाली है, इन स्विंग होने वाली है, बाउंसर आ रही है, यॉर्कर आ रही है, तो उस हिसाब से आपको अपना शॉट टाइम करना पड़ता है। सिमिलरली अगर आप बॉलर हो तो भी यहाँ पे रिफ्लेक्सेस आते हैं। अब आपने बॉल डालना है, देखना है कि बैट्समैन जो है वो कहाँ से कौन से एरिया पे वीक खेल रहा है, कौन सा ऐसा एरिया जहाँ पे मैं लाइन एंड लेंथ डालूंगा उस पे बैट्समैन आउट हो सकता है, एलबीडब्ल्यू हो सकता है, बोल्ड हो सकता है। टाइमिंग और रिफ्लेक्सेस बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं। फील्डिंग में देख लो, हम रविंद्र जडेजा की बात करते हैं, कितने अच्छे फील्डर हैं, हार्दिक पांड्या की बात हो।
अगर ये लोगों में रिफ्लेक्सेस या एजिलिटी या ये स्विफ्टनेस ना हो तो टीम इंडिया आज वो ना होती जो बनी है। और रिफ्लेक्सेस जैसे जैसे हमारी एज होती रहती है ना, सही बात बता रहा हूं, अगर आज अब मैं पैंतीस साल का हूं, अगर आज आप मेरे को बोलो कि सर आप CSAT के सौ क्वेश्चन सॉल्व करो दो घंटों में, शायद मैं नहीं कर पाऊंगा, दो घंटों में नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि आपके रिफ्लेक्सेस विद एज, ये साइंटिफिकली प्रूवन है। आप क्रिकेटर हो, आप चाहे कोई टीचर हो, डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, जैसे जैसे आपकी एज होती है आपके रिफ्लेक्सेस जो है ना वो थोड़े और कमजोर होने शुरू हो जाते हैं। मैं ये क्यों आपके साथ बात कर रहा हूं, बिकॉज जब बात UPSC की आती है, देखो बत्तीस की उम्र में UPSC क्रैक करोगे बहुत अच्छी बात है, सपना पूरा होगा। चौबीस पच्चीस की उम्र में क्रैक करोगे तो और भी अच्छी बात है, क्योंकि जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ती जाती है वैसे वैसे हमारे रिफ्लेक्स, हमारी एबिलिटी टू कॉन्सेंट्रेट वो कम हो जाती है, क्योंकि तीस के बाद आपकी और जिम्मेवारियां बढ़ जाती हैं, फैमिली में जिम्मेवारी बढ़ जाती है, पेरेंट्स रिटायर हो रहे हैं, शादी का प्रेशर, एटसेट्रा एटसेट्रा। तो यंग एज में जब हम तैयारी कर रहे हैं, यंग एज तो एक ही बार आती है, जवानी तो एक ही बार आती है, तो उस एज में ऐसी तैयारी करें जहां पे हमारे रिफ्लेक्सेस बहुत शार्प हैं। अब हमको नहीं पता, देखो स्कूल में तो पता होता था कि पेपर में क्या आने वाला है, टीचर बता देता था कि ये पढ़ लो वो पढ़ लो, ये आठ आठ मार्क्स के क्वेश्चंस आएंगे, आप आराम से पास हो जाओगे। कॉलेज में भी मैं ऐसे ही करता रहा था, कॉलेज में भी रट्टे रुट्टे मारे, लास्ट डे पे आके पढ़े, दोस्तों के साथ तफरी मार रहे हैं, मूवी देख रहे हैं, लास्ट डे पे आके पढ़ रहे हैं, हम सब ऐसे करते हैं। लेकिन UPSC में आप ऐसा नहीं कर सकते हो। UPSC में कोई आपको देख नहीं रहा है, कोई पेरेंट्स नहीं कहने वाले कि बेटा आपके ग्रेड्स कम आएंगे या UPSC आपको कोई डिग्री देने वाला नहीं, आपकी खुद की मेहनत है, खुद की आपकी ईमानदारी है। अब अपने रिफ्लेक्सेस को शार्प करने के लिए क्या करना है? प्रैक्टिस करनी है, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस करनी है। क्रिकेट में बैट्समैन क्या करते हैं, अपने रिफ्लेक्सेस को शार्प करने के लिए प्रैक्टिस करते हैं। वो स्पिन भी खेलेंगे, वो फास्ट बॉल भी खेलेंगे, वो मीडियम फास्ट भी खेलेंगे, वो इन स्विंगर भी खेलेंगे, हर चीज खेलेंगे। UPSC की फील्ड में हमने प्रैक्टिस करनी है। एसे की बात करूं तो सर एसे का टॉपिक इजी हो, मॉडरेट हो, डिफिकल्ट हो, फिलोसॉफिकल हो, हमको हर एक चीज के लिए तैयार रहना है। और हर एक चीज के, हर एक चीज के लिए तैयार रहने के लिए हमको जुड़ना पड़ता है अपने से किसी सीनियर के साथ जिसका तजुर्बा रह चुका है, जो ऑलरेडी उस सिचुएशन में रह चुका है जहां पे आप थे। किसी मेंटर के साथ जुड़ने का फायदा यह होता है कि वो आप गलतियां वो नहीं करते हैं जो आपके मेंटर ने करी होंगी। अगर मैं आईएएस बना होता तो आज शायद मैं यहां पे टीचिंग तो ना कर रहा होता, मे बी कहीं अपने स्टेट में बैठा होता। टीचिंग मेरा पैशन है, that is one thing, but शायद ये अनुभव जो आपको मैं अब दे पा रहा हूं वो ना दे पाता, क्योंकि I would have to obviously serve in my state cadre. So friends, essay writing में बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम अपने रिफ्लेक्सेस को शार्प करें, जो कि कैसे हो पाएगा यदि हम राइटिंग कर रहे हैं, यदि हमारी राइटिंग स्पीड बनी हुई है, यदि हमारे राइटिंग का और कंटेंट का, जो हमारे माइंड में कंटेंट है और जो हम लिख रहे हैं उसका अच्छा तालमेल है। कहते हैं ना कि रोहित शर्मा बहुत गिफ्टेड है, कि रोहित शर्मा का जो हैंड और आई कोऑर्डिनेशन है वो सुपर्ब है।
तो उसी तरह से हमको अपने माइंड और अपनी राइटिंग का जो बैलेंस है वो बनाने के लिए प्रैक्टिस करना पड़ेगा। एसे राइटिंग में आपके पास दो एसे लिखने हैं तीन घंटे में UPSC में, वहां पे जीएस के पेपर में तो बीस सवाल लिखने हैं तीन घंटे में, यहां पे फिर भी हमारे पास टाइम है, लेकिन इतना सारा कंटेंट है, इतनी सारी बातें हमारे माइंड में चल रही हैं, कोई भी टॉपिक हमारे सामने आ सकता है, फिलोसॉफिकल भी हो सकता है, टॉपिकल भी हो सकता है, थीमेटिक भी हो सकता है। चलो अभी 2023 का जो पेपर हुआ था एसे का, ज़्यादा डिफिकल्ट टॉपिक्स नहीं आए थे, ठीक है, एक दो टॉपिक्स को छोड़ के बाकी रिलेटेबल थे। तो हमको यानी कि प्रिपेयर अपने आप को करना है, ऐसे भी कोई ऐसे बातें नहीं लिख के आ सकते कि कुछ भी लिख के आ गए। हमको अपनी मेंटल स्पेस को फ्री रखना है कि एज पर द टॉपिक हमारे पास शुरू में डेढ़ घंटे में अगर आप ऐसे लिखेंगे तो दस से पंद्रह मिनट है जहां पे हमने ब्रेनस्टॉर्मिंग करके अपने रिफ्लेक्सेस को शार्प करना है। वो बहुत ज्यादा जरूरी है, अपने रिफ्लेक्सेस को शार्प करना। जितने वो शार्प होंगे उतने ही बेहतरीन तरीके से आप ऐसे लिख पाएंगे। दोस्तों ऐसे लिखते वक्त एक और मेजर प्रॉब्लम जो एस्पिरेंट्स में आती है, जो कि मेरा तजुर्बा रहा है इतने सारे एस्पिरेंट्स को ट्रेन करके, पहली बात तो बहुत सारे एस्पिरेंट्स ना बारह साल के बाद अपना एसे लिख रहे हैं। उन्होंने शायद ऐसे कभी नहीं लिखना था कि अरे ऐसे का क्या है, पहले प्री निकालेंगे, ऐसे तो यार लिखा था दसवीं ग्यारहवीं में, my best friend thirsty crow, my neighbour, ये वो ये वो, ये ऐसे ऐसे नहीं लिखने हैं। आप किस तरह का कंटेंट लिखते हैं, क्या आप जेनरिक कंटेंट लिख के आ रहे हैं, क्या आप ऐसा कंटेंट लिखना चाहते हैं कि लगे कि नौवीं दसवीं क्लास के बच्चे ने लिखा है? Do you expect that UPSC will give you marks if you are writing content of a ninth or a tenth standard student? No, UPSC will not give you marks. The examiner will not give you marks. बच्चे कहते हैं सर हमारे माइंड में ना थॉट्स बड़े होते हैं, बड़ा ओवरवेलमिंग होता है कि हमारे माइंड में बड़े थॉट्स चल रहे हैं कि ये भी लिख वो भी लिख, उससे क्या होता है खिचड़ी पक जाती है। So it's very important to be calm and composed while writing. It's very important to be quick, to be swift in your reflexes, but it is also very important to be calm and composed while writing. बहुत सारी आवाज़ें आपके माइंड में उठेंगी, आपके दिल में उठेंगी, ये भी लिख दो वो भी लिख दो। वन एट ए टाइम आप थॉट्स पे फोकस नहीं कर पाएंगे और आप एक अनस्ट्रक्चर्ड तरीके से और एक अनकोहेरेंट तरीके से, इनकोहेरेंट तरीके से आप अपने एसे को लिखेंगे। और इन्हीं चीज़ों की ट्रेनिंग देने के लिए यहां पे मैं बैठा हूं, आपके प्यारे कुबेर सर बैठे हैं, ताकि आपकी इतनी राइटिंग प्रैक्टिस हो कि आप अपना एसे लिखने से पहले कोई भी टॉपिक आए, इन स्विंग आए, गुगली आए, ऑफ स्पिन हो, फास्ट बॉल हो, आप डरे ना। दोस्तों अभी भी आने वाले दो महीने आप एसे राइटिंग को डिवोट कर सकते हैं, बिकॉज जनवरी एंड के बाद मैं कह सकता हूं कि आपका मोमेंटम प्री ओरिएंटेड बनेगा। मैं आपको बताना चाहता हूं ऑन पॉपुलर डिमांड 27 नवंबर को हम चौथा बैच एसे का लॉन्च कर रहे हैं, चौथा बैच।
इसके फीचर्स यहाँ पे आपको दिए गए हैं। कंटेंट लेक्चर्स थीमेटिक बेस पे भी होंगे, फिलोसॉफिकल बेसिस पे भी होंगे, खूब सारे वीडियो लेक्चर्स आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पे। साथ के साथ आपको पर्सनलाइज जूम सेशंस मिलेंगे एसे राइटिंग पे, कैसे आप अपनी एसे राइटिंग को इंप्रूव कर सकते हैं। मेरे द्वारा आपको टेलीफोनिक कॉल्स दी जाएंगी। बच्चे कहते हैं कि सर आप हमको फोन कर रहे हो, मतलब बच्चों को पता भी नहीं होता कि सर फोन करने वाले हैं। मैं बच्चों को फोन करता हूं कि तुमने पैसे दिए हैं, तुमको मैं बताना चाहता हूं कि तुम्हारे ये ये बातें ऐसे में मुझे ठीक नहीं लगी, अपना स्ट्रक्चर ठीक करो। मैं अपने बच्चों के साथ, जितने भी बच्चे मेरे को रीच आउट करते हैं उससे दो गुना ज्यादा अपने बच्चों को मैं रीच आउट करता हूं, ताकि उनको मैं ये बता सकूं कि आप अपना एसे का स्ट्रक्चर कैसे अच्छा कर सकते हैं। प्रॉपर स्ट्रक्चर तरीके से आपको यहाँ पे एसे राइटिंग एबिलिटी पे टेस्ट किया जाएगा, आपके एसेज इवैल्यूएट किए जाएंगे, आपको फीडबैक दिया जाएगा। जब तक आप एसे में नहीं बैठते हैं, मान लीजिए कि आप अगले साल नहीं तो उससे अगले साल आपका एसे लिखने का मौका बनता है, तब तक आप मेरे साथ कनेक्टेड हैं। टेलीग्राम ग्रुप में मेंटरशिप आपको मेरे साथ मिल रही है, मॉडल एसे सिनॉप्सिस मिल रहा है, खूब सारे टेस्ट्स आपको एसे के मिल रहे हैं जिसके आपको मॉडल एसे भी मिलेगा, साथ के साथ उसको इवैल्यूएशन भी की जाएगी और मेरे द्वारा आपको पर्सनल फीडबैक भी दी जाएगी। And at any moment you feel like connecting on a video call, phone call, Telegram, always there. So ये इंफॉर्मेशन दोस्तों आपको मैं बताना चाहता था और ये भी आपको मैं इंकरेज करना चाहता हूं कि यदि आप नहीं भी ज्वाइन करना चाहते हैं एसे राइटिंग का कोई कोर्स, प्लीज राइटिंग प्रैक्टिस पे एम्फसाइज करें। It is only a writing practice जो कि आपके रिफ्लेक्सेस को शार्प बना सकते हैं। तो ये बात मुझे थोड़ी कोरिलेटिव लगी कपिल देव जी की उस पॉडकास्ट में से, जो कि आपके साथ मैं ये रिलेट कर पा रहा था एसे राइटिंग पे। यदि आप इसे अग्री करते हैं तो कमेंट सेक्शन में बताना, और यदि आपके पास कुछ और भी सुझाव हैं तो वो भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। 27 नवंबर 2023 को जीएस एसए का बैच लॉन्च हो रहा है, चौथा बैच है, तो काइंडली दोस्तों जुड़े इस बैच में, Toll free नंबर पे कॉल करें। और साथ के साथ अगर आप कुबेर लाइव कोड का इस्तेमाल करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिलेगा। मर्जी आपकी है कि आप चाहें तो केवल कंटेंट ओनली कोर्स ले सकते हैं या कंटेंट के साथ टेस्ट और मेंटरशिप का कोर्स भी ले सकते हैं। मैं, अगर आप मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं पर्सनली तो मेंटरशिप कोर्स लेंगे तो आपका ज्यादा उसमें फायदा होगा, भला होगा। कंटेंट ओनली कोर्स में आपको केवल वीडियो और लेक्चर्स और पीडीएफ ही मिलने वाले हैं, तो कुछ ज्यादा फायदा आपका नहीं वहां पे होने वाला। चलिए मिलते हैं बहुत जल्द। Thank you so much and जय हिंद।